में सोती है। ससुराल में ऐसा नहीं चलेगा, वहां तो काम करना पड़ेगा, काम। जितना काम होगा कर लूंगी माँ, पर अगर कोई ये कहे कि सारा आराम छोड़कर सिर्फ काम ही करना है <laughs> तो ना भी ना, मुझे नहीं करनी शादी। अरे कैसी बात कर रही हो? अच्छा चलो जाकर नहा लो, मैं नाश्ता लगा देती हूँ, फिर तुम्हें कॉलेज भी तो जाना है। नेहा कॉलेज के लिए निकल जाती है। वो सोचने लगती है कि ससुराल में वो कैसे मैनेज करेगी। क्या हुआ नेहा, परेशान लग रही हो? अरे यार, तू तो मुझे जानती है ना, मुझे अपनी लाइफ बिल्कुल परफेक्ट चाहिए, लेकिन लग नहीं रहा लोग मानेंगे। यार कहीं मेरी शादी ऐसे घर ना हो जाए जहां मेरी जिंदगी ही नरक हो जाए। अरे मैंने ना कल एक इंग्लिश फिल्म देखी थी, उसमें भी कुछ ऐसी ही समस्या थी हीरोइन की। अच्छा, तो फिर क्या किया उसने? उसने तो अपने होने वाले पति से साफ साफ कह दिया कि वो पहले उसके घर कुछ दिन तक बिना शादी के रह कर देखेगी, और अगर ठीक लगा तो ठीक, वरना तेरे मेरे रास्ते अलग। अरे हाँ यार, ये तो बिल्कुल सही आइडिया दे रही है तू मुझे। चल मैं तो चली, thanks यार, तूने मेरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। ये बोलकर नेहा खुशी खुशी वहां से निकल जाती है, लेकिन पीछे से उसकी सहेली कहती है, अरे नेहा, नहीं नहीं कुछ नहीं सुनना मुझे। ये बोलकर वो वहां से चली जाती है। हे भगवान, पूरी बात सुने बिना ही चली गई। अरे वो तो विदेशी फिल्म थी, वहां सब चलता है, लेकिन ये तो भारत है, सभ्यता और संस्कारों वाला देश, जहां शादी से पहले लड़की को ससुराल में नहीं रखा जाता। खैर, नेहा मस्त होकर घर आती है। नेहा, कल तुझे लड़के वाले देखने आने वाले हैं, और हाँ, इस बार कोई बहाना नहीं चलेगा। हाँ हाँ, आने दो आने दो, मैं तैयार हूँ शादी के लिए। अगले दिन लड़के वाले आते हैं, जहां लड़का कहता है,
अ, मुझे अकेले में लड़की से कुछ पूछना है।
हाँ हाँ क्यों नहीं बेटा, जाओ नेहा, घर तो दिखा दो इन्हें। नेहा भी खुश हो जाती है कि उसे मौका मिल गया है लड़के से अपनी शर्त रखने का।
देखो, मुझे ना शादी से बहुत डर लगता है। पता नहीं कैसी लड़की आए, तालमेल बना पाए कि नहीं मेरे परिवार से। मैंने कई घरों में रोज का क्लेश होते देखा है।
<laughs> तुमने तो मेरे दिल की बात कर दी। मैं भी यही सोच रही थी कि भाई सास तो अच्छी होनी चाहिए, पति सपोर्ट करे ना करे, रहना तो पूरे दिन सास के साथ है। लेकिन मेरे पास ना इसके लिए एक बहुत अच्छा आइडिया है।
अच्छा, कैसा आइडिया?
क्यों ना शादी के पहले मैं कुछ दिनों तक तुम्हारे घर आकर रह लूं। तुम लोग मुझे समझ लेना, मैं तुम लोगों को समझ लूंगी। ठीक लगा तो शादी, वरना टाटा बाय बाय। क्यों? लड़के को नेहा की बात में दम लगता है। वो घर के सभी लोगों के सामने नेहा की बात रखता है।
अरे पागल हो गई है क्या? ये कैसी शर्त है? अरे शादी से पहले मैं क्यों तुझे किसी और के घर भेजूँगी रहने?
अरे लड़की के ख्याल तो बीस साल आगे के हैं। इतनी भी खुले विचारों वाली लड़की नहीं चाहिए हमें।
अरे माँ, क्या बुरा और गलत बोल रही है ये? रहना तो हम दोनों का है ना। कल को कोई परेशानी आई तो तुम सब तो ये बोलकर निकल जाओगे कि ज़िंदगी तुम लोगों को ही निभानी है। तुम लोगों को जो करना है करो। तब क्या करूँगा बताओ?
सबके समझाने पर वो लोग मान जाते हैं। वाह, मैं दो तीन दिनों में पैकिंग कर लूँगी तो आकर मुझे ले जाना। और नेहा पहुँच जाती है विशाल के घर।
आओ आओ, ये रहा तुम्हारा कमरा। इस घर में तुम एज अ गेस्ट रहो, लेकिन माँ तुम्हें बहू की तरह ही ट्रीट करेंगी और तुम भी उन्हें सास की तरह ही रखना।
बस फिर क्या था, शुरू हो जाता है लिव इन सास बहू का ड्रामा।
अरे चाय तो बना दे बहू।
जी सासू माँ, अभी लाई। नेहा चाय लेकर आती है कि
बस चाय लेकर आई हो, इसके साथ पकोड़े भी ले आती।
लेकिन आपने तो बताया ही नहीं कि आपको चाय के साथ पकोड़े भी चाहिए।
हाँ हाँ अब तो पता चल गया ना।
रात को खाना खाने के बाद नेहा किचन में खटर पटर कर रही होती है।
क्या हो रहा है वहाँ नेहा?
माँ जी, मैं ना रात को अदरक वाली चाय पीकर सोती हूँ, ये मेरी आदत है।
अच्छा तो जरा मेरे लिए भी बना देना।
दोनों सास बहू रात को चाय पीती हैं। अगले दिन
नेहा, मैं मंदिर जा रही हूँ, मेरी साड़ी निकाल कर बेड पर रख दे।
नेहा सास के लिए साड़ी निकाल कर रख देती है। वो देखती है कि उसके आने के बाद से सास ने घर का कोई भी काम करना छोड़ दिया है। यार मैं क्या करूं, ऐसा ससुराल तो मुझे नहीं चाहिए था जिसमें मैं ही सारा काम करूं। मैं तो ऐसा घर चाहती हूँ जहां सास और बहू दोनों मिलकर किचन में काम करें।
हे भगवान, रात को चाय पी ली, पेट में गैस बन गई, अब तो चला भी नहीं जा रहा है। मुझे तो ऐसी बहू चाहिए जो हेल्थ के प्रति कॉन्शियस हो, क्योंकि वो ठीक रहेगी तभी तो मैं ठीक रहूंगी।
दोनों समझ जाती हैं कि वो लोग एक दूसरे के लिए नहीं बने हैं। अगले दिन
नेहा, जरा चाय तो ले आना।
नेहा चाय के साथ चिला भी बनाकर ले आती है। सास खा पीकर सो जाती है। अगली सुबह
तेरी बुआ सास आ रही है, उसे मैंने तेरे बारे में बताया है।
तभी वहां गंवार सी एक महिला आ जाती है। चलो यहाँ से निकलो, कुछ नहीं है खाने के लिए, जाओ।
ए नेहा, तमीज से बात करो, ये मेरी ननद यानी आशीष की बुआ है।
हाय रे दैया, इतनी अकड़ वाली लड़की। अरे यही है ना जो शादी से पहले ही आकर बस गई है यहाँ पर।
बस नहीं गई हूँ, बसना है या नहीं ये डिसाइड करने आई थी, लेकिन इन लोगों के रिश्तेदार इतने गंवार हैं तो मैं तो ना कर रही इस घर में शादी।
अरे भाभी, अरे क्या कमी थी हमारे आशीष में जो आपने ऐसी लड़की की शर्तों को मान लिया?
अरे वो तो आशीष के कहने पर मैं झुक गई, वरना ऐसी लड़की को तो मैं घर में घुसने भी ना दूं।
ए हेलो, ऐसी लड़की कैसी लड़की? हाँ, बिना समझे बुझे शादी कर लूं?
अब तो समझ गई ना कि हम लोग गांव के हैं। भाभी को खाट पर सोना और रिश्तेदारों का गांव से आना जाना तो लगा ही रहना है इस घर में।
हाँ हाँ, मैं तो किसी मॉडर्न घर में शादी करूंगी। ये बोलकर नेहा वहां से चली जाती है। अपने घर में आकर नेहा कहती है, ना माँ ना, लिव इन में रहकर देख लिया, ये गांव के लोगों का कोई भरोसा नहीं है। खैर, नेहा की शादी एक मॉडर्न घर में हो जाती है, जहां सास कहती हैं,
हे नेहा, मैं टेनिस खेलने जा रही हूँ, आओ तो जूस बनाकर रखना और हाँ, वॉलनट्स और ओट्स भी बना लेना।
जी माँ।
माँ <laughs> मॉम बोलो डार्लिंग, माँ इज ओल्ड फैशन।
बेचारी नेहा सर पर हाथ रख लेती है।
हे भगवान, ये सास तो सास ही होती है, गांव की हो या शहर।